नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Ayurveda Expert पर। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगी विजयादशमी के दिन हम शमी की पूजा कैसे करते हैं। विजयादशमी के दिन शमी पूजा का बहुत ही बड़ा महत्व होता है। दशहरे के दिन शमी की पूजा से धन का आगमन होता है, विवाह में आ रही बाधाएं दूर होती हैं, साथ ही शनि की साढ़े साती भी दूर होती है। शमी की पूजा का पौराणिक उल्लेख भी मिलता है। शमी की पूजा के लिए सबसे पहले जहां हमें पूजा करनी है उस जगह को साफ करके हम गेरू लगाएंगे। गेरू से गोल घेरा बनाने के बाद मैं उस पर अष्टदल कमल बना रही हूँ। आप अपने यहाँ जिस प्रकार से भी चौक पूजते हैं वह चौक पूज सकते हैं। रामायण काल में श्री राम जी ने लंका विजय से पहले शमी की पूजा करी थी और वह विजयी हुए थे। इस कारण से विजयादशमी के दिन शमी की पूजा का महत्व और अधिक बढ़ जाता है। दोस्तों, यह देखिए, अब मैं चौक पूजने के बाद शमी का पौधा यहाँ पर रख रही हूँ। आपके यहाँ जहाँ कहीं भी शमी का पेड़ हो वहाँ जाकर भी आप पूजा कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने शमी के गमले को रोली हल्दी से सजा लिया है। सबसे पहले हम शमी के पौधे में जल अर्पित करते हैं। आज के दिन जल अर्पित करने का अधिक महत्व होता है। इसके बाद हमें पूजा प्रारंभ करनी है। इसके लिए मैं अक्षत रख कर दिया रख रही हूँ और हम दिए को प्रज्वलित कर लेंगे। इसके बाद वस्त्र रूप में यह पीली चुनरी या पीला कपड़ा शमी के पौधे पर बांधें और उसके ऊपर से मैं यह कलावा बांध रही हूँ। शमी के गमले पर भी कलावा हमें बांधना है। इसके बाद हमें रोली, हल्दी, अक्षत से शमी की पूजा करना है। साथ ही में हमें दिए को भी रोली, हल्दी, अक्षत अर्पित करना है। इसके बाद हम पुष्प अर्पित करते हैं। यह देखिए, इस प्रकार से मैंने पुष्प अर्पित कर दिए हैं। दोस्तों, आज के दिन महाभारत काल में पांडवों के बारह वर्ष के वनवास के बाद एक साल के अज्ञातवास में पांडवों ने अपने सारे अस्त्र शस्त्र शमी में ही छुपाए थे और कुरुक्षेत्र में युद्ध में जाने से पहले शमी की पूजा की थी। इस कारण से आज के दिन शमी के पौधे के नीचे घर में जो भी अस्त्र शस्त्र या किताब या पेन रखकर पूजा करने का विधान है। यहाँ पर सबसे पहले मैं अक्षत रखकर एक लाल कपड़ा रखूंगी और उसके बाद एक पुस्तक औजार के रूप में यह और पेन रखकर पूजा करूंगी। इन्हें सबसे पहले हमें रोली, हल्दी, अक्षत अर्पित करना है और फिर हम पुष्प अर्पित करेंगे। इसके बाद शमी के पौधे में हमें एक पान के पत्ते के ऊपर एक रुपए का सिक्का, सुपारी, लौंग रखकर अर्पित करना है। इससे घर में बरकत रहती है और सुख शांति बनी रहती है। आखिर में हम भोग रूप में खील, बताशे या जो भी आपके यहाँ भोग में अर्पण होता है यहाँ पर अर्पित करें। हम यहाँ पर धूप भी दिखाएंगे।
आज के दिन शमी की परिक्रमा करने का बहुत अधिक महत्व है। हम आज के दिन पाँच या सात परिक्रमा शमी की करते हैं। परिक्रमा करने के बाद हम आरती करते हैं। यह देखिए, आरती के लिए मैंने अपनी थाल सजा ली है और यहाँ पर दिया प्रज्वलित कर रही हूँ और अब हम आरती करेंगे। आरती करने के पश्चात हमसे जो भी भूल चूक हुई है उसके लिए हमें क्षमा प्रार्थना करना है। दोस्तों, इस प्रकार हमारी शमी की पूजा संपन्न होती है। आपको अगर मेरा यह वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन जरूर दबाएं जिससे हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।